तो अगर आप यहाँ पर रियल्मी 8 स्रीज के 5G वर्जन का वीट कर रहे हैं इंडिया में लाँच होने के लिए तो आपके लिए काफी अच्छी गूड न्यूज है तो यहाँ पर रियल्मी 8 स्रीज के 5G स्रीज स्मार्टफ़ों की जो admir लॉच रेठी है वो भी यहां पर लीग होकर चुकी है उसके साथ में यहाँ पर इसे स्मार्टफ़ूं के कुछ जो फीचर स होने निकल कर चुके है इने smartphone की live image निकल करके आच चुक ही आपको दिखाने वाला हूँ कि जो Realme 8 Series के 5G variant होंगे Realme 8 या फिर Realme 8 Pro 5G वो देखने में कैसे लगेंगे क्या कुछ जानिक दी गई है तो तो सारे चीज़ें आपको इन्फॉर्म करने वाला हूँ वीडियो काफी जदेंग ट्रेस्टिंग होने वाली है वीडियो को लास तक दिखते रहेगा इसके साथ अगर आप चैनल में पहले पर आए हैं तो यार जरूर से सब्सक्राइब को लिजएगा ताकि मैं इसी तरह कोई वीडियो अप्लोड करूँ तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आप देख पा रहे होंगे वाइट कलर वैरियेंट जो कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे दोस्तों यह तो बात होई बैक पैनल के बारे में अब बात कर लते हैं स्मार्टफून के फ्रेंट के साइड के बारे में फ्रेंट के साइड में अगर आप देखते हैं अगर बात करता हूँ इस smartphone के कुछ आ हुए detail features के बारे में, तो यहाँ पर अब कहा यह जा रहा है कि जो Realme 8 Series का 5G version आने वाला है, उसमें आपको 120 Hz की refresh rate के साथ में जो IPS display panel है वो यहाँ पर देखनी के लिए मिल सकती है, अब यह confirm तो नहीं है, leak है, लेकिन यहाँ पर कहा ऐसे जारा कि आपको 120 Hz की refresh rate के साथ में, जो display हो देखनी के लिए मिल सकती है, वैसे Realme अपने smartphone वगर में काफी हथ तक display वगर को upgrade कर रहा है, इसलिए chances बन रहे हैं कि आपको high refresh rate के साथ में जो display हो देखनी के लिए मिल जाएगी, smartphone में कहा जारा है कि आपको Dimensity 720 series का जो processor हो देखनी के लिए मिल जाएगा, जो कि एक 5G processor है, और यहाँ पर यह जो processor है, वो मीटे टेक का एक सस्ता 5G processor है, उसकी साथ में इस smartphone आपको मिलने वाला एक T-Smart का charger और यहाँ पर आपको एक बड़ी battery भी देखने के लिए मिल जाएगी, तो यह कुछ features हैं जो कि leak होकर के आज चुके हैं, अगर बात करता हम आपसे इस smartphone के launch date के बारे में, कि आखिर इन smartphone की launch date क्या leak होकर क्या आई है, और कभ यह जो smartphone है वो यहाँ पर इंडिया में launch होने वाले हैं, तो हला कि एक चीज़ मैं आपको पहले इक confirm कर दूँ कि यह जो launch date है वो कहीं से भी confirm launch date नहीं है, यह जो launch date वो leak है और leak के विशिच पे मैं आपको सारे सिज़े बता रहा हूँ, यहाँ पर कहा यह जा रहा कि जो Realme 8 और Realme 8 Pro 5G smartphone होंगे, वो यहाँ पर इंडिया में 28 April को launch हो सकते हैं, 28 April को यह जो smartphone है वो यहाँ पर launch किये जा सकते हैं Realme के तरब से, यह launch rate फिलहाल यहाँ पर leak होर के आई है, अब देखते हैं, official confirmation आना अभी बाकी है, वैसे Realme C series के smartphone launch कर दिये गया है, और Realme काफी समय से यहाँ पर लगाता है, tweet वगरा कर रही है, Realme के upcoming 8 series के 5G variant को लेकर के, तो इससे कहीन कहीं यह चीज़े confirm हो जाते हैं, इससे स्मार्टफोन के बारे में क्या आप यहाँ पर Realme 8 series के 5G version का वेट कर रही हैं, या फिर नहीं कर रही हैं इंडिया में लाँच होने के लिए, जरूर से अपना opinion मुझे comment करके बता दीजेगा, अब फाइनली दोस्तों ही आपको वीडियो में आसा करता हूँ, शुड़ी अनकारी समया गई होगी, अगर आपको वीडियो परसंद आई, तो यार वीडियो को like, comment से जरूर कर दीजेगा, अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करके बिला किनको ही प्रस कर लिजेगा,